Doctor Babasaheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं doctor Akhilesh Upadhyay, doctor Baba Saheb Ambedkar open university, department journalism and mass communication के चैतन्य स्टूडियो से आप सभी विद्यार्थी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। विद्यार्थी मित्रों, आज का जो विषय है understanding media question digital media paper number four का जो फर्स्ट यूनिट है, इसका पहला पार्ट हमने पिछला जो लिया है उसमें आज के पार्ट टू में हम जो संचार की बेसिक मूलभूत सिद्धांत है उस पर चर्चा करेंगे। हमने पहले पार्ट में आपको बताया, पहले भाग में, कि संचार का कितना महत्वपूर्ण हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है और किस तरीके से संचार की भूमिका है, कैसे हम कहीं जाते हैं आते हैं या फिर कुछ भी कहीं भी कोई बिजनेस हो, कोई भी हम एज ए कैरियर के रूप में देखें, एज ए एजुकेशन के रूप में देखें, कहीं भी देखें तो संचार का कितना महत्वपूर्ण अंश और कितना महत्वपूर्ण भाग हमारे जीवन में है। और दूसरा एक कि जैसे जिस प्रकार से अपनी बेसिक नीड्स हमारी, जैसे भूख है, प्यास है या अन्य चीज़ें हैं जितनी ज़रूरी हैं, जैसे हमारे वस्त्र हैं, उसी तरीके से संचार है, या यद्यपि एक हैं उससे भी कहीं ज़्यादा। तो उसमें हमने आपको ख़ास तौर से इस पे चर्चा की कि क्या इसके सिद्धांत है, क्या इसके पर, परिभाषावली हैं, किस तरीके से इसकी उत्पत्ति होती है। Digital media question paper number four के इस भाग में, प्रथम भाग में, तो जो पार्ट टू में इसमें हम इस पे चर्चा ये करेंगे कि संचार का जो पृष्ठभूमि है, हमने देखा कि कहाँ से इसकी उत्पत्ति हुई। पिछले भाग में हमने आपको ये भी बताया कि भारत के संदर्भ में देखें तो कोई संचार की ऐसी कोई लिखी कोई ऐसा कोई ग्रंथ, कोई ऐसा प्रमाण तो नहीं है, लेकिन अगर अपने उपनिषद में, ग्रंथों में या ऐसे दंत कथाओं में हम सुनने को देखें या सुनने को मिलता है हमें कि संचार की जो पृष्ठभूमि है आदि अनंत काल से चली आ रही है, और जब तक मानव है या फिर जो भी लिविंग थिंग्स है, अर्थात मानव के अलावा जो भी चीज़ें हैं, जल चराचर हैं, जो पक्षी हैं, जानवर हैं, या फिर उनके सबकी एक अपनी अलग भाषा है। सब कोई यह कह लें कि हर कोई अपने तरीके से एक संवाद स्थापित करता है। जो लिविंग थिंग्स हैं, मनुष्य हैं, तो हम अपने तरीके से संवाद स्थापित करते हैं और उस परिवेश में जो हमारी भाषा होती है, जैसे कि हम संचार की बात करें तो भारत में जो अस्थायी रूप से देखें तो अभी भी तकरीबन कम से कम 800 से ज़्यादा भाषाएं हैं। और यहाँ ऐसा कहा जाता है कि भारत के संदर्भ में कि हर जो है तीन किलोमीटर पे या कह लीजिए कि कोस में पानी बदल जाता है, एक किलोमीटर के दरमियान जो पानी का टेस्ट बदल जाता है, और तीन किलोमीटर के अंतर अंतर्गत जो जुबान का जो टोन है, जो हम बोलते हैं, उसकी आ, टोन जो लहजा है वो बदल जाती है। उसी तरीके से वैश्विक पटल में देखें हम कि किस तरीके से संचार की पृष्ठभूमि है तो कहीं भी जाएँगे तो सबकी एक अपनी भाषा है, उसको समझने सोचने के लिए हम तरीके से या तो अपनी भाषा सामने वाला व्यक्ति सीखता है या हम उसकी भाषा सीखते हैं तो इस तरीके से हम संवाद एक दूसरे से स्थापित कर सकते हैं। तो आज खास तौर से जो हम चर्चा करेंगे इसमें यह देखेंगे कि क्या इसकी पृष्ठभूमि है, कितना महत्वपूर्ण है और कैसे हम फॉर्मली बात करते हैं, इनफॉर्मली बात करते हैं, मूलभूत इसके क्या सिद्धांत हैं, कैसे हम अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं इन सब चीज़ों को। बाकी जो चर्चा होगी जो हम क्रम वाइज करेंगे। तो विद्यार्थी मित्रों, खास तौर से जो आज का विषय है संचार के इस प्रथम यूनिट में पेपर नंबर फोर में डिजिटल मीडिया के पार्ट टू में हम इस पर चर्चा करेंगे। जैसे विद्यार्थी मित्रों, मैंने आपसे बताया कि इसमें किस तरीके से संचार की क्या पृष्ठभूमि, एक तो जैसे पहले अगर हम देखें कि वर्बल कम्युनिकेशन और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, दो तरीके में हम बांट कर देख सकते हैं कि वर्बल क्या है, नॉन वर्बल क्या है, और दूसरे दूसरा हम देखते हैं कि फॉर्मल एंड इनफॉर्मल कम्युनिकेशन क्या है। उसके बाद हम थर्ड देखेंगे कि डाउनवर्ड एंड अपवर्ड कम्युनिकेशन क्या है। इसमें जैसे कि विद्यार्थी मित्रों हम देखें, पहले अगर हम संचार की बात करते हैं तो पहले हम करते हैं कि इंट्रो, फिर इंट्रा, फिर हम ग्रुप, फिर मास की बात करते हैं। तो उसके अलावा हम अन्य बात करें कि इन चारों के अलावा जो चार तो बेसिक सिद्धांत हैं उसके अलावा अगर हम देखें कि वर्बल कम्युनिकेशन कैसे स्थापित करते हैं, नॉन वर्बल कैसे स्थापित करते हैं, उसके बाद अपवर्ड कम्युनिकेशन क्या है, नॉन अपवर्ड कम्युनिकेशन क्या है, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन क्या है, फॉर्मल कम्युनिकेशन क्या है, इसके क्या सिद्धांत हैं, क्या इसकी उपयोगिता है, हम इसको कहाँ पे उपयोग कर सकते हैं, इन सब चीज़ों को ख़ास तौर से जीवन में खासा महत्व है। और हर व्यक्ति अगर इन चीज़ों को अपनाता है तो निश्चित रूप से अपने जीवन में प्रगति करता है और नए आयाम स्थापित करता है। अब इसमें अगर हम देखें कि क्या है कम्युनिकेशन के प्रकार क्या हैं, किस तरीके से हम इसको देखें, तो एक सिंपल से इसमें जो परिचय के रूप में हम देख सकते हैं कि इसमें communication is the provide pivotal for any business to be successful depending upon the circumstances and business needs, the type of communication varies. अर्थात कि जो भी आप स्थापित करते हैं अपने जीवन के, जो भी आप लक्ष्य स्थापित करते हैं, जो भी मूलभूत सिद्धांत आप स्थापित करते हैं, जो भी करना चाहते हैं, बिजनेस हो, एजुकेशन हो या कहीं, उसमें यह जो निश्चित तय होती है कि आप कम्युनिकेशन की जो वैरायटी है या फिर कह लीजिए कम्युनिकेशन का जो प्रकार है उसको कैसे आप स्थापित करते हैं, कैसे अपनी बात को आप डिलीवर करते हैं, किन लोगों से आप रखते हैं, आपका क्या जो मोटो है, जो भी स्थापित करना चाहते हैं, जो टारगेट ऑडियंस है या फिर जो भी है, उसमें कैसे आप उसको एक दूसरे से संवाद स्थापित करते हैं, कैसे क्या आप एक सतही करते हैं या फिर दोनों बात करते हैं, या फिर कैसे एक दूसरे के बीच में कम्युनिकेशन, कहीं कम्युनिकेशन गैप बीच में तो नहीं हो रहा है, इन बातों को आप खास तौर से ध्यान देते हैं। बेसिकली हम देखें जो कम्युनिकेशन का जो चरित्र है, खास से खास तौर से करेक्टरिस्टिक्स की जब हम बात करते हैं तो इसमें जब मैसेज करते हैं तो कॉन्टेक्स्ट उसका क्या है, किस कॉन्टेक्स्ट में हम मैसेज को हम आ, सामने वाले के पास भेजते हैं और उसके प्रकार क्या हैं, किस चैनल के थ्रू भेजते हैं और कैसे हम कम्युनिकेट करते हैं। आज अगर कम्युनिकेट हम करते हैं तो उसका इफ़ेक्ट क्या जैसा हम चाह रहे हैं, प्रोबेबिलिटी एक तो मान के चलते हैं कि जब ऐसे कोई ऐसे बना करके एज ए मोटो बना करके हम एजेंडा चलते हैं तो उसमें एक लूप हॉल से रहता है कि हम प्रोबेबिलिटी मान के चलते हैं, एक संभावित हम कम्युनिकेशन स्थापित करते हैं कि अगर इस तरीके का मैसेज होगा, हम इन लोगों के बीच हम टारगेट कर रहे हैं तो निश्चित रूप से उसका कहीं ना कहीं उसका इफेक्ट होगा, इतना इफेक्ट आ सकता है, मे बी हंड्रेड परसेंट तो नहीं, हम नाइन्टी, नाइन्टी फाइव या फिर एट्टी एबव ऐसे मान करके हम कम्युनिकेशन की बात करते हैं। सेकंड, जब हम बात करते हैं कि कुछ देर के बाद हम फीडबैक लेते हैं, जैसे कि एक पोल हम करते हैं, उसमें ये देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे ख़ास तौर से लू फॉल्सेस रह गए हैं। Loopholes in the sense कि जो हम आ, मान के चल रहे थे नाइन्टी परसेंट हमारा रिजल्ट होगा, उसमें सेवेंटी परसेंट आया, तो सेवेंटी परसेंट जब आया उसमें किस तरीके से थर्टी परसेंट का जो गैप हुआ या टेन परसेंट का जो गैप हुआ वह कहाँ से गैप हुआ, कैसे हुआ, कहाँ पे कमी रह गई। तो एक कम्युनिकेशन जो स्थापित करते हैं उसके माध्यम से लेकर के उसके फीडबैक तक, रिसीवर सेंडर या फिर जो हम स्थापित करते हैं उसके सब्जेक्ट को लेकर के ऑब्जेक्ट तक हम तय देखते हैं और ये तय करते हैं कि उसमें कहाँ कमी रहेगी, उसमें हम क्या नेक्स्ट फ्यूचर में हम उसमें इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं और कैसे उसको अब हम स्थापित करके सुधार ला सकते हैं। ये इन बातों को ख़ास तौर से हम देखते हैं। ख़ास तौर से अगर हम देखें नेक्स्ट में वर्बल कम्युनिकेशन की अगर हम बात करें तो वर्बल कम्युनिकेशन ख़ास तौर से जो हम मैसेज एक दूसरे को बात करते हैं, ख़ास तौर से माउथ से करते हैं, मतलब ओरल कम्युनिकेशन करते हैं, राइटिंग कम्युनिकेशन के ज़रिए हम स्थापित करते हैं। ख़ास तौर से जैसे कि हम लिख करके संदेश प्रेषित करना या फिर मेल्स के थ्रू करना या फिर हम कह लें मैसेज के थ्रू करना या फिर ऐसे आ, हम बात करके ऐसे स्थापित करके हम उसमें हम स्थापित करते हैं वर्बल कम्युनिकेशन में, जो मौखिक संचार की हम जब बात करते हैं। इसमें कुछ बेसिक टर्म्स हैं, जैसे कि हम किस प्रकार के वर्ड को चॉइस कर रहे हैं, हम कहाँ पे भेजना चाह रहे हैं, उसके एक प्रकार होता है कि उसका जो पैटर्न है, जो स्पीच का, जो ओरल जब स्थापित करना चाह रहे हैं उसमें किस तरीके का आ, हम वर्ड्स का यूज कर रहे हैं। दूसरा क्या उसका इन्फ्लेक्शन किस तरीके से हम कर रहे हैं, क्या जो पिच हम डाल रहे हैं, जो भी स्पीच हम वर्ड्स कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं, जो भी हम डिलीवर दिखाना चाह रहे हैं, क्या एज ए टी जो सही हो पाएगा, क्या वो सही होगा आने वाले परिस्थिति में, इन सब चीज़ों पे ख़ास तौर से ध्यान देते हैं। अगर ये चीज़ों को अगर हम सही से स्थापित नहीं कर पाता, निश्चित रूप से उसका फीडबैक उतना संतोषजनक नहीं होगा जितना कि हम चाहते हैं।
उसमें एक चीज़ और ख़ास तौर से हम ध्यान देते हैं कि हमारा जो टोन है, जो बात करने की ख़ास तौर से स्टाइल है कभी कभी हमें लगता है कि कोई व्यक्ति नॉर्मल तरीके से बातचीत कर रहा है as a simple way the talking talking style is very simple but you are understanding not well. जो आप समझ, जो आपकी जो समझ है, आप जो समझ पा रहे हैं, उस तरीके से आप सही तरीके से नहीं समझ पा रहे हैं, सामने वाला हो सकता है कुछ कह रहा है और आप नहीं समझ पा रहे हैं, उसकी बॉडी लैंग्वेज किस तरीके से है, उसका बिहेवियर किस तरीके से है, आई कांटेक्ट उसका किस तरीके से है, और ख़ास तौर से जब हम स्थापित करते हैं कम्युनिकेशन में तो कई चीज़ों का इस्तेमाल हम करते हैं, या हम जब ओरल की बात करते हैं उसमें हम देखते हैं कि स्थापित करने में तो ओरल में ख़ास तौर से इस बात का हम ध्यान रखते हैं कि जो हम वर्ड्स में वर्ड्स की बात करते हैं कि choosing choosing of the word, eye contact and the body language, क्या हम स्थापित कर पा रहे हैं, आ, क्या राइट वे में हम जा पा रहे हैं, क्या जो हम संदेश देना चाह रहे हैं उसका सिलेक्शन हम सही से कर पा रहे हैं, इन चीज़ों का खासा हम ध्यान देते हैं। अगर हम पिक्चराइजेशन के ज़रिए या कुछ अन्य पक्षों के ज़रिए हम अगर स्थापित करना चाहते हैं, जैसे विजुअल के ज़रिए हम कुछ दिखाना चाह रहे हैं तो उसमें जैसे पीपीटी के ज़रिए या फिर कुछ प्रोग्रामिंग के ज़रिए, तो उसमें एक खासा दो तरीके के इम्पैक्ट होता है। एक तो ओरल स्पीच होती है, ओरल स्पीच में हम इस बात पर ध्यान देते हैं कि जब कर रहे हैं तो खासतौर से कुछ इमेजेस डाल दें। इमेजेज अगर डाल दिया तो उसमें जिस कॉन्टेक्ट को जिस कॉन्टेक्स्ट में आप दिखाना चाह रहे हैं उसके कंटेंट आधारित जो भी कंटेंट है उसमें कुछ मैप्स, कुछ फिगर्स, कुछ चार्ट्स, कुछ ग्राफ्स, कुछ ऐसे करके डिजाइन करके वो आप इमेज करके इमेजिन करके आप अगर आप बताते हैं तो निश्चित रूप से ऑडियंस पे जिसको आप दिखाना चाह रहे हैं, जो भी आपका टारगेटेड ग्रुप है, उसमें ख़ास तौर से कुछ ना कुछ उसका असर पड़ता है। और उसका ज़्यादा असर होता है क्योंकि जब ओरल स्पीच आप करते हैं, वर्बल कम्युनिकेशन जब आप करते हैं, तो निश्चित रूप से इस बात पर ध्यान होता है कि कुछ इमेजेस जब आपके पास होती है तो आपके जो मस्तिष्क का पार्ट्स है, जो कुछ इमेजिनरी सिस्टम है, उस इमेज के ज़रिए वो चीज़ें आपको याद हो जाती हैं। तो कहीं ना कहीं जब आप एडवर्टाइजिंग में भी आप देखते हैं तो रिटर्न कम्युनिकेशन जो होता है उसके साथ साथ कुछ इमेजेज भी होती हैं। इमेजेज ख़ास तौर से इसलिए होती हैं कि आपको इमेजेज के ज़रिए उस बात का तुरंत आसानी से हो जाए, क्योंकि आ, कुछ वर्ड्स हमारे जो भूलने की प्रवृत्ति है, जो हमारा बॉडी सिस्टम है, जो हमारा ऑर्गन है, क्योंकि हम जो चीज़ें याद करते हैं उसका next day seventy to eighty percent हम फॉरगेट कर जाते हैं, क्योंकि ये द प्रोसेस जो है हमारा नेचुरल प्रोसेस है। अगर ऐसा ना हो तो निश्चित रूप से सर्वाइव करना एज ए ह्यूमन बीइंग के लिए मुश्किल है। तो निश्चित रूप से जो इमेजेज है, जो मैप है, जो चार्ट्स है, जो ग्राफ है, ये कम्युनिकेशन जब स्थापित करते हैं तो कहीं ना कहीं उसमें सकारात्मक असर पड़ता है और वो ख़ास तौर से उसका इफ़ेक्ट पड़ता है। दूसरा उसमें हम देखते हैं कि किस तरीके का हम एलिमेंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि साउंड्स हम किस तरीके के इस्तेमाल कर रहे हैं, ट्यून जो ट्यून्स है उसको हम कैसे कम्युनिकेशन में अपने हम जोड़ रहे हैं और जोड़ करके देख रहे हैं। ये सब सारी चीज़ों को अगर हम सही तरीके से ये पॉजिटिव वे में अगर हम करें तो निश्चित रूप से उसका सकारात्मक असर देखने को मिलता है। और निश्चित रूप से अगर यह कोई भी व्यक्ति अगर अपने जीवन में अपनाता है या उसको देखता है तो निश्चित रूप से उसके सकारात्मक परिणाम देखने को मिलते हैं और निश्चित रूप से वह आगे अपने जीवन में बुलंदियों को छूता है। नेक्स्ट अगर हम देखें कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन की बात हम अगर करते हैं तो इसमें हम खास तौर से कुछ अन इस्तेमाल जो हम करते हैं अनस्पोकन मीडियम्स का इस्तेमाल हम करते हैं कि हम बोल करके नहीं, कुछ ऐसे हम इस तरीके से कम्युनिकेशन का स्थापना करते हैं, कुछ इसमें पॉइंट्स है जो कि हम इसमें अब चर्चा करेंगे विद्यार्थी मित्रों। तो ख़ास तौर से जब कम्युनिकेशन हम देखते हैं कि वर्बल और नॉन वर्बल हम देखते हैं तो कम्युनिकेशन का जो पद्धति है इसमें इस बात को देखना है कि जो हम जो हमारा ऑडियंस है जिसको हम टारगेट करना चाह रहे हैं, उसमें जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी चीज़ें देख रहे हैं, उसमें आपकी बॉडी लैंग्वेज से लेकर के आई कांटेक्ट से ले लेते हुए, आपकी टोन से लेते हुए सारी चीज़ें, उसी तरीके से नॉन वर्बल में ये चीज़ें हैं, जैसे कि आप न बोलते हुए भी सारी चीज़ें उसको आप कह पाते हैं और सामने वाले को समझा पाते हैं, ये इन चीज़ों को आप देख पाते हैं। उसी तरीके से अगर हम देखें कि फॉर्मल एंड इनफॉर्मल कम्युनिकेशन क्या है, फॉर्मल वे में अगर हम ऐसे अगर बात करें कि आ, कैसे स्थापित करें फॉर्मल को, इनफॉर्मल क्या है। इनफॉर्मल जैसे कि अगर मित्रों के बीच में बैठ कर के बात अगर आप कर रहे हैं, गॉसिप कर रहे हैं या कुछ ऐसे परिवार में हैं, तो उस तरीके से कोई चीज़ें चलती हैं। Formal communication in the sense कई कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई एजुकेशन सिस्टम हो, कोई यूनिवर्सिटी हो या आ, कोई कंपनीज हो, उसके थ्रू लेकर के ऑर्गेनाइजेशन को लेकर के उसके वे ऑफ बिहेवियर को लेके और उसके वर्किंग कल्चर को लेकर के जो आप एक प्लान बनाते हैं, जो एक ऑडियंस के बीच में आप जो डिलीवर करने वाले हैं, उसके तहत जो भी चीज़ें आप तैयार करते हैं उसको ख़ास तौर से उसमें देखते हैं, वो फॉर्मल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आता है। जो चीज़ें जो कि एक वे ऑफ लाइफ जो आपकी है उससे इतर, या जो घर में जो आपकी एक हर व्यक्ति की एक दो तीन तरीके का जीवन होता है। एक तो होता है कि जिस व्यक्ति जहाँ पे काम करता है उसका एक जीवन वहाँ पे एक दूसरे तरीके का होता है, एक परिवार में होता है तो एक जीवन उसका दूसरे तरीके से होता है, और जब अपने दोस्तों के बीच में होता है, अपने यार मित्रों के साथ होता है तो उसका एक जीवन दूसरे तरीके से होता है। तो इसमें ज़रूरी कि जैसे कि हम जिस वर्किंग कल्चर में जो व्यक्ति काम करता है, जहाँ पे वो काम करता है, जिस रिकग्निशन जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है, तो उसका जो वर्किंग कल्चर है, जो उसका वर्किंग स्टाइल है, उसके थ्रू अगर कुछ उसके विजन बनाता है, कुछ उसके प्लानिंग करता है, कुछ उसको उस तरीके से कुछ बनाता है, तो उसमें ख़ास तौर से ध्यान दिया जाता है। जैसे कि फॉर्मल की हम बात करें तो फॉर्मल में किस तरीके से वे ऑफ टॉकिंग्स तो है ही है, उसके साथ साथ जैसे कि आपके ड्रेसिंग सेंस है, जो आपके अटायर्स हैं, उसमें भी खासा ख़ास तौर से ध्यान दिया जाता है किस तरीके का परिधान का इस्तेमाल कर रहे हैं, कैसे आप जा रहे हैं, क्या टाइमिंग है, तो ये ख़ास तौर से इन बातों को ध्यान दिया जाता है। ख़ास तौर से अगर हम कल्चर की अगर बात करें तो कल्चर में खासा एक रोल होता है कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में, जैसे हम बोलते हैं कि एक हमारी एक संस्कृति है, तो संस्कृति एक परिप्रेक्ष्य में देखें कि एक ओवरऑल संस्कृति हो गई, लेकिन एक संस्कृति हम दूसरे की अगर बात करें कल्चर की तो एक वर्किंग कल्चर है, जैसे कि आप जिसमें काम कर रहे हैं उसका परिवेश क्या है, उसकी संस्कृति क्या है, वह कैसे काम कर रहा है। तो अगर इन बातों का खासा अगर आप ध्यान देते हैं कि फॉर्मल पे जो बात कहनी है उसको फॉर्मल तरीके से, फॉर्मल वे ऑफ स्टाइल से, वर्किंग स्टाइल से आप बात करेंगे। अगर इनफॉर्मल से आप जाते हैं, घर परिवार में हैं तो घर परिवार की तरह कहेंगे, मित्रों में हैं तो आप मित्रों में उस तरीके से बात करेंगे। इसकी चर्चा मैं करूंगा फिर और आगे पॉइंट्स वाइज की किस तरीके से देखना है। इस बात को खासा विद्यार्थी मित्रों यह भी ध्यान देने की ज़रूरत है कि जहां फॉर्मल वहाँ इनफॉर्मल हम बात न करें, जहाँ इनफॉर्मल वहाँ फॉर्मल तरीके से बातें हम न करें। जैसे अगर हम बात करें कि सिंगल स्टैंडर्ड चेन क्या है, अगर इसमें हम देखें कि हम जो मैसेज पहुंचाना चाह रहे हैं, सिंगल कोई व्यक्ति बोल रहा है और सामने को हम चैन के जरिए कह लीजिए कि हम डिलीवर करना चाह रहे हैं दूसरे one person to another person, one person communicate to another person, तो वह जो कम्युनिकेट करता है एक सिंगल व्यक्ति है जो दूसरे से कम्युनिकेट स्थापित करता है। एक क्लस्टर चेन के जरिए हम संवाद स्थापित करते हैं, जैसे कि एक समूह को, उसमें भी हम संवाद करते हैं। एक प्रोबेबिलिटी चेन है, जैसे कि फॉर्मल तरीके से अगर हम अगर बात करें कि जो भी हम अपना प्लान बनाते हैं, जो भी कुछ हम करते हैं, तो उसमें हम ये मान के चलते हैं कि जो भी हमारा टारगेट ऑडियंस है उसकी हमारी सक्सेस की ratio it it may be eighty percent, it may be seventy percent, it may be above than ninety percent. तो उसमें ये होता है कि मान के चलते हैं, लेकिन क्या अगर हम फीडबैक पे अगर हम बात करें कि हम क्लस्टर में या प्रोबेबिलिटी में हम जो बना के जिस समूह में हमने भेजा है, क्या उसकी प्रोबेबिलिटी जो हमने बना के मान के जो हमने चला है, क्या उसका फीडबैक उतना आ पा रहा? अगर उस तरीके से आपका फीडबैक नहीं आ पा रहा तो निश्चित रूप से आप अपने काम करेंगे, फिर से देखेंगे कि कहाँ चूक हो गई है, किस तरीके से देखते हैं। एक होती है गॉसिप चेन, जो कि अपने यार मित्रों के साथ बैठ कर के हम एक कम्युनिकेट करते हैं। एक समूह होता है, समूह में बैठ कर के हम गॉसिप करते हैं, उस वहाँ पे हम इनफॉर्मल वे में बातचीत हम कर लेते हैं। कोई भी घर परिवार की बात करें या फिर समूह की बात करें, घूमने की बात करें, एक यहाँ पे फॉर्मल में एक तरीका है कि आप एक फॉर्मल तरीके से रह करके एक कम्युनिकेट आप स्थापित करते हैं। तो ये फॉर्मल और इनफॉर्मल कम्युनिकेट के खासतौर से ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो मैंने आपको यहाँ पे दिए।
आगे विद्यार्थी मित्रों, अगर हम बात करें कि डाउनवर्ड एंड अपवर्ड कम्युनिकेशन के बारे में, यहाँ पे तो कुछ हमने देखे हैं कि किस तरीके से आप कुछ इसके बेसिक एग्जांपल हैं। जैसे कि हम बात करते हैं कि हायर टू लेवल ऊपर से नीचे हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे जो हायरार्की होती है कि जो ऊपर का जो बॉस होता है, नीचे की जो कड़ी होती है उससे किस तरीके से एक कम्युनिकेशन जो स्थापित होती है उसको कैसे कम्युनिकेट करता है, या कि फिर जो भी वह वो बनाएगा, जो भी एक टारगेट बनाएगा, जो भी बनाएगा, एक कह लीजिए कि कोई एक प्लान बनाता है तो आपको स्ट्रक्चर आपको दे दिया, कुछ काम करने के लिए दे दिया, तो उसमें आप उस पर काम करते हैं, उसकी एक हायरार्की है, उसको आप ऊपर नहीं उससे जा सकते, क्योंकि अगर कोई पोजीशन पे कोई व्यक्ति बैठा हुआ है तो आप जो हायरार्किकल सिस्टम से आपको अगर उस तरीके से काम करने को देता है तो निश्चित रूप से उसको आपको फॉलो करता है। जैसे कि अगर हम इसमें और हम बात करें एग्जांपल के तौर पे, जैसे स्पीचेज हुई, कुछ मीटिंग्स हुए, कुछ टेलीफोन टॉक्स पे जब हम बात करते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं कि जो जो बॉस होता है या फिर जो हायरार्की एक सिस्टम है कि जो अपवर्ड टू डाउनवर्ड हम देखते हैं, तो उसमें होता है कि सामने वाला व्यक्ति सुनता है, आप उसको उसको एज ए फॉलो करते हैं, या फिर जो कम्युनिकेशन जो स्थापित उसमें करते हैं उसमें उसके जो मेमोरेंडम आप बनाते हैं लेटर्स के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए, हैंडबुक्स के ज़रिए, तो एक उसको आप फॉलो करते हैं, उसके स्टेटमेंट को करते हैं, उसके उस प्रोसीजर को, उस नोटिस को जैसे एज ए टी जो बताता है उसको करते हैं। हाँ, उसमें कुछ सजेशंस अगर लगता है तो उसमें वैल्यूएबल सजेशन दे सकते हैं, लेकिन उसको आप डिनाई नहीं कर सकते हैं। एक इसके कुछ इसके एग्जाम्पल हैं, जैसे कि आप जो भी कम्युनिकेशन स्थापित करने जा रहे हैं तो विदाउट जो ऊपर की जो कड़ी है, जो श्रृंखला है, उसको आप सुपरसीड नहीं कर सकते, उसको आप ओवरलुक नहीं कर सकते हैं। तो उसमें क्या होता है कि जो एक हायरार्की सिस्टम बना उसको फॉलो करते हुए चीज़ों को एज ए सजेशन दे करके उसमें आप काम करके एक कम्युनिकेशन आप स्थापित ऐसे आप कर सकते हैं। तो ये इसके डाउनवर्ड एंड अपवर्ड के कम्युनिकेशन के कुछ इसमें है। लेकिन इसमें एक चीज़ और देखने को मिलती है, कहीं कहीं अगर उसमें सजेशन वैल्यूएबल अगर नीचे से नहीं हो पाता तो कहीं ना कहीं बीच में कम्युनिकेशन गैप हमको देखने को इस तरीके से मिलती है। लेकिन जो एक सिस्टम है, जो एक श्रृंखला है, जो चेन है, उसको आपको पार करना मुश्किल है, वो आप पार कर भी नहीं सकते, क्योंकि जो कम्युनिकेशन का सिस्टम है उसको आपको फॉलो करके एज ए एज ए टीज उसको देखना होता है। अब दूसरा इसमें हम देखेंगे प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन क्या है। तो प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन में एक सिंपल वे कि किस तरीके से आप जो भी मैसेज डिलीवर करना चाह रहे हैं तो उसमें मैसेज के पहले मैसेज आप डिजाइन करेंगे, उसका जो आप सब्जेक्ट है उसको तय करेंगे, फिर किस माध्यम से आप भेजना चाह रहे हैं, कौन से साइकिल तय करना चाह रहे हैं, कहाँ आप उसको भेजना चाहते हैं, क्या डाउनवर्ड में, कहाँ पर नीचे भेजना चाह रहे हैं, किस किस ऑडियंस के पास अपना जो है मैसेज आप भेजना चाह रहे हैं, इन सब सारी चीज़ों को ख़ास तौर से उसमें देखना होता है। जो कम्युनिकेशन का जो एक सिद्धांत है ख़ास तौर से कि हम लास्ट में जब यहाँ से सेंडर जो होता है वो बना करके भेजता है और जो रिसीवर होता है, रिसीवर वो प्राप्त करने के बाद थ्रू आउट जो ऑर्गेनाइजेशन की एक छवि है उसमें लास्ट में जो फीडबैक की जब कड़ी आती है तो फीडबैक हम देखते हैं तो उस फीडबैक में हमें ये देखने को मिलता है क्या हमने जो स्थापित किया था इनफॉर्मल इंफॉर्मेशन पास किया था मैसेज के ज़रिए, क्या उसका फीडबैक क्या सकारात्मक है, क्या उस तरीके से हम जितना चाह रहे थे वो मिला। तो ये सब चीज़ें ख़ास तौर से इसमें कम्युनिकेशन में हमें पॉजिटिव वे से देखने को और स्थापित करने को देखने को मिलती है। अगर कहीं से भी बीच में कोई भी एक चेन टूटती है तो निश्चित रूप से उसके नकारात्मक परिणाम देखने को मिलते हैं। जो यहाँ पे ख़ास तौर से जो फिगर स्थापित यहाँ पे जो कम्युनिकेशन के सिस्टम दिया गया कि किस तरीके से सेंडर जो है उसको भेजता है। जो एक चैनल आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे सेंडर भेजेगा, उसको एक मैसेज जो होता है उसको एनकोडेड होता है, फिर वो मैसेज उसको एनकोड फिर डिकोड होगा, रिसीवर के पास जब जाएगा तो रिसीवर उसको समझेगा। तो उसमें कुछ चीज़ें जो सर्कल में आप देख पा रहे हैं कि जब उसकी किस तरीके की ध्वनि है, कैसे उसको स्थापित तो कर पा रहा है, क्या जो मैसेज का तरीका है वो सही है नहीं है। फिर लास्ट में जब आता है तो फीडबैक हम देखते हैं, फीडबैक के बाद फिर वही सिस्टम एक चैन के जरिए आप देख रहे हैं कि सेंडर के पास वो चीज़ें आ रही हैं, रिसीवर के जरिए फिर से वह आ रहा है। तो क्या उसमें जो मैं बात अभी कर रहा था विद्यार्थी मित्रों कि क्या क्या सकारात्मक जितना आप टारगेट आप स्थापित किए हैं उसमें हो पा रहा है, क्या उसमें जितना आपने एक एम बनाया है उतना उसमें हो पा रहा है। इन सब चीज़ों को अगर आप देखते हैं तभी जाकर के उसके सकारात्मक परिणाम होते हैं। इसी तरीके के और एग्जाम्पल हैं। आप अगर देखें कि ख़ास तौर से जब वर्बल, हम नॉन वर्बल की जब बात आपसे कर रहे थे, उसके अलावा जब मास और ग्रुप की बात करते हैं तो सेम सिचुएशन ये होती है कि जैसे आप स्पीच कोई अगर वर्बल में आप देते हैं, कहीं भी एक ऑडियंस के बीच में आप खड़े होते हैं, वहाँ पे अगर एज ए स्पीच आप देते हैं तो उसका फीडबैक तो आपको तुरंत मिल जाता है। लेकिन अगर कोई ट्रांसमिशंस के ज़रिए, कुछ ऐसे वेब्स के ज़रिए आप मैसेज भेजते हैं तो उसमें इलेक्ट्रॉनिक तो कुछ उसमें आने के लिए एक आप सर्वे कराते हैं, फिर उसके बाद फीडबैक लेते हैं जाकर के अपने ऑडियंस के, अपने एम्प्लॉय के ज़रिए आप एक चैन बनाते हैं। उसमें ख़ास तौर से थोड़ा सा फीडबैक लेट आता है। लेकिन जो ख़ास तौर से वर्बल कम्युनिकेशन करते हैं, जो मास में बात करते हैं, जो ग्रुप में बात करते हैं, तो उसका फीडबैक आपको तो खासतौर से तुरंत ही या, या कुछ दिनों के बाद या कुछ थोड़े समय के बाद मिल जाता है। लेकिन इसमें एक ज़रिए जब भेजते हैं, एक जब किसी आप डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं, खासतौर से रेडियो में या फिर ट्रांसमिशंस का इस्तेमाल करते हैं सेटेलाइट के ज़रिए, निश्चित रूप से जिसके बारे में बना करके आप कुछ कर रहे हैं तो उसके फीडबैक लेने के लिए या फिर देखने के लिए जब जहां आपका टारगेट ऑडियंस है उसको बना के भेजते हैं तो उसमें थोड़ा सा वक्त लगता है। फिर आप प्रोसेस देखते हैं कि फिर कहाँ से जो भी चेन आपकी हुई है, फिर जो भी आप मैसेज भेजना चाह रहे हैं उसमें ट्रांसपेरेंट उस वो मैसेज है कि वो ट्रा-, कितना ट्रांसपेरेंट है, क्या जो आपने मैसेज को बनाया जिस ऑडियंस को भेज पा रहे हैं क्या उस ऑडियंस की समझ उतनी है या फिर उस ऑडियंस उसको समझ पाया या, या उसको नहीं समझ पाया। ये सारी चीज़ें आपको फीडबैक के ज़रिए देखने को और समझने को मिल जाती हैं। तो विद्यार्थी मित्रों, ख़ास तौर से इसमें जो आ, मैंने कम्युनिकेशन की आपसे बात की कि ख़ास तौर से किस तरीके से आपको कम्युनिकेशन स्थापित करना है, तो इसमें इन चीज़ों को सबसे पहले ज़रूरी है कि जो भी आप मैसेज भेजना चाह रहे हैं किसी के पास या वर्बल या नॉन वर्बल के ज़रिए देख करना चाह रहे हैं, आपका जो मैसेज होना चाहिए वर्बल ख़ास तौर से जो मैसेज भेजना चाह रहे हैं आ, किसी ईमेल्स के ज़रिए भेजें या फिर आप आ, किसी सोशल प्लेटफॉर्म पे भेजें या फिर कोई ऐड बना करके भेजें, तो उसकी ट्रांसपेरेंसी कितनी है, वो कितना आ, आ, उसकी आप ऑडियंस कितना उसको समझ पाएगा, वो ख़ास तौर से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर उसको ज़्यादा समझ नहीं पाता है, उसमें कुछ न कुछ लू फॉल्सेस हैं, कुछ न कुछ हिडन एंड फॉल्सेस हैं, तो निश्चित रूप से उसके नकारात्मक असर होते हैं और नकारात्मकता देखने को मिलती है। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे आ, हमने कुछ प्रश्न आपको दिए हैं कि आ, जैसे कि आप अपने को चेक करने के लिए देख सकते हैं कि आ, पहला प्रश्न जो हमने यहाँ पे रखा है कि describe the formal and informal communication क्या है, तो इसमें आप फॉर्मल इनफॉर्मल कम्युनिकेशन को देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो मैंने दिया है कि discuss the significance and importance of communication, तो ख़ास तौर से इसमें आपके संचार का कितना महत्वपूर्ण है, क्या इसके अभिन्न हमारे लाइफ में कितना महत्वपूर्ण है, क्या इसके इम्पोर्टेंस है, इसको आप देख सकते हैं। और तीसरा जो क्वेश्चन है कि कम्युनिकेशन का जो प्रोसेस है क्या है, उसको आप एक तरीके से डिस्क्राइब करें, उसको आप समझाएं या उसको लिखें। तो इसमें तीन क्वेश्चंस को अपने प्रोग्रेस के रूप में आप निश्चित रूप से अभ्यास करें, उसको देखें। और निश्चित रूप से अगर आप ये करते हैं तो आपको सफलता मिलती है। एक हमारा एक छोटा सा प्रयास था विद्यार्थी मित्रों, तो हम आशा करते हैं कि आपको यह चैप्टर जो अंडरस्टैंडिंग कम्युनिकेशंस का पेपर नंबर फोर का यूनिट फर्स्ट पार्ट टू का आपको बेहद समझ में आया होगा। हम आशा करते हैं विद्यार्थी मित्रों की जो नेक्स्ट यूनिट होगा उसमें हम आगे जो डिजिटल मीडिया के जैसे कि और यूनिट है, जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, सोशल मीडिया के जो भी प्लेटफॉर्म है उसकी हम चर्चा करेंगे और आपको समझ आएगा। तो जो भी पिछला विद्यार्थी मित्रों आप यूनिट पढ़ पा रहे हैं उसको एक बार निश्चित रूप से अभ्यास करें, निश्चित ही आपके लिए सकारात्मक रहेगा और भविष्य में आपके लिए सकारात्मकता लाएगा। धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।